Hello guys, my name is Aman and welcome to my channel school fellow classes. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है सेवेंथ क्लास की N.C.E.R.T की इंग्लिश की बुक जो है इंग्लिश सप्लीमेंट्री रीडर और इसका नाम है एन एलियन हैंड। इसका फर्स्ट चैप्टर है द टाइनी टीचर। आज हम इसकी हिंदी समझेंगे, पहले इसको इंग्लिश में करेंगे, देन उसके बाद इसकी हिंदी समझेंगे, उसके बाद इसके क्वेश्चन आंसर्स हैं वो भी हम करेंगे। तो सबसे पहले चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी फर्दर डिले के। Name the smallest insect you have seen and the wisest. Is it the fly? No, it isn't. क्या आप मेरे को बता सकते हैं कि जो सबसे छोटा इंसेक्ट है जो आपने देखा हो उसके बारे में, और छोटा होने के साथ साथ वो क्या हो, बहुत ही बुद्धिमान भी हो, वाइजेस्ट यानी कि बुद्धिमान हो। इज इट द फ्लाई? क्या ये एक मक्खी है? मक्खी यानी जो हमारे घरों में कॉमन जो हाउस फ्लाई होती है वो है? नहीं, ये वो नहीं है। ये वो स्मॉल तो जरूर है लेकिन वो वाइज नहीं है। इज इट द मॉस्किटो? क्या वो मच्छर है? नो, नॉट द मॉस्किटो, नहीं मच्छर भी नहीं है। Then it must be the worm, तो जरूरी बात है कि ये कोई कीड़ा होगा या कोई इंसेक्ट होगा। नो, नन ऑफ दीज, नहीं, इन सब में से कोई नहीं है जो सबसे छोटा हो और सबसे वाइजेस्ट हो। तो क्या है वो चीज? It is the ant, the commonest, the smallest but the wisest insect. इन सब में से कोई नहीं है, ना वो फ्लाई है, ना वो मस्कीटो है, ना वो कोई अदर वॉर्म है। वो क्या है? एक आंट है जो कि सबसे कॉमन है, सबसे छोटी है और सबसे बुद्धिमान इंसेक्ट है। आप सबने देखा होगा, घरों में भी देखा होगा, अपने घरों से बाहर भी देखा होगा, हर किसी ने कभी ना कभी चींटी को जरूर देखा हुआ होता है। The story of an ant's life sound almost untrue. जो कहानी है चींटी की जिंदगी की, अगर मैं आपको उसको बताऊंगा तो आपको क्या लगेगा कि ये झूठ बताया जा रहा है, ये ट्रू नहीं है। लेकिन फैक्ट यही है कि जो अभी हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे वो सब कुछ सच है। किसके बारे में? एक टाइनी टीचर यानी एक आंट के बारे में। और हम इससे कितना कुछ सीख सकते हैं वो हम इस चैप्टर में जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आंट की जो खूबियां होती हैं उसके बारे में हम जानेंगे, उसका लाइफस्टाइल कैसा होता है और उससे हम क्या सीख सकते हैं। तो चलिए, but people have kept ants as pets and have watched their daily behaviour closely. कुछ लोगों ने आंट्स को किसकी तरह रखा है? पालतू की तरह रखा है। जैसे हम डॉग्स और कैट्स को रखते हैं ऐसे ही आंट्स को भी रखा है और नोटिस किया है और देखा है उनके डेली बिहेवियर को एकदम क्लोजली नोटिस किया है, एकदम ध्यान से उसको नोटिस किया है। और उन्होंने क्या पाया इस इन सब उनको पेट बनाने के बाद और उनको बिहेवियर को क्लोजली वॉच करने के बाद a number of facts fact वो चीजें होती हैं जो बिल्कुल सच होती हैं, चाहे आपको सच लगे या ना लगे, लेकिन कोई भी चीज अगर फैक्ट है तो वो एकदम से सच है। About this tiny hard working and intelligent creature, हमको क्लोजली वॉच करने के बाद कुछ फैक्ट्स पता चले हैं इस छोटे से हार्ड वर्किंग इंटेलिजेंट क्रिएचर के बारे में। वो क्या-क्या है अभी हम जानते हैं। An ant uses its, its feelers और antennas to talk to other ants by passing messages through them. जो आंट्स जो होती हैं, ये देखिए छोटे-छोटे ये फिलर्स दिखाई दे रहे हैं आपको, मैंने मार्क किया है, देखिए छोटे-छोटे फिलर्स हैं इसमें, ये वाले, ये वाले, जो जिसको हम क्या बोलते हैं, एंटीना। इसकी स्पेलिंग आपने याद रखनी है, A N T E double N A E, antenna, या फीलर्स भी इसको बोलते हैं। तो इसका क्या यूज होता है, जब आंट्स एक दूसरे से मैसेज में बात करती हैं तो वो किसका यूज करती हैं, अपने एंटीनाज का यूज करती हैं। अपने एंटीनाज के थ्रू वो एक दूसरे को मैसेजेस पास करती हैं। Watch a row of ants moving up और डाउन द वॉल। कभी आप देखना चींटियों की एक लाइन जो ऊपर और नीचे जा रही हो, किस पे, एक दीवार पे। Each ant greets all the other coming from the opposite direction by touching their feelers. जो आंट्स होती हैं, सपोज कीजिए एक लाइन इधर से आ रही है ऐसे और एक चींटियों की लाइन इधर से जा रही है ऐसे, तो जो अपोजिट डायरेक्ट जो इधर से आ रही हैं और जो इधर से आ रही हैं वो जब मिलती हैं इस कॉमन पॉइंट पे तो वो एक दूसरे को फीलर्स को टच करती हैं या एंटीनास को टच करती हैं और एक दूसरे को ग्रीट करती हैं और मैसेज पास करती हैं। तो है ना कमाल की बात। चलिए आगे पढ़ते हैं क्या है और आंट के बारे में क्या-क्या गिवन है। There are many kinds of ants. जाहिर सी बात है कोई एक तरीके की आंट नहीं होती है, बहुत तरीके की होती है। दो तरीके की तो कम से कम आप लोगों ने भी देखी होंगी, जिसमें से कि ब्लैक जो है वो सबसे कॉमन है और उसके बाद रेड वन सबसे कॉमन है जो कि घरों में ही पाई जाती हैं। We have seen them since we were children. जब से हम छोटे बच्चे हैं तब से हम उनको देखते आ रहे हैं। But haven't paid enough attention to them. लेकिन हमने कभी उनके ऊपर ज्यादा गौर नहीं किया, ज्यादा ध्यान नहीं दिया कि वो कहाँ रहती हैं, क्या करती हैं। तो उसी के बारे में हम इस चैप्टर में जानेंगे। वेयर डू दे लिव, वे कहाँ रहते हैं। In their comfortable homes called nests और आंट हिल। वे अपने छोटे-छोटे कंफर्टेबल घरों में रहती हैं जिनको हम क्या बोलते हैं, नेस्ट बोलते हैं, या मोर कॉमनली इनको क्या बोला जाता है, ant hills. Each has hundreds of little rooms and passages. Underground ये अपना घर बनाती हैं ठीक है। और छोटे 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 बहुत सारे घर होते हैं। एक जैसे सपोज कीजिए एक, एक होल यहाँ पर है, एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर है। ये अंडरग्राउंड एक दूसरे से क्या होते हैं, कनेक्ट होते हैं सारे ही। ये इस तरीके से कनेक्ट होते हैं, ये इससे कनेक्ट है, ये इससे कनेक्ट है। मतलब आप यहाँ कोई आंट यहाँ से जाएगी तो वो यहाँ जा करके और फिर इससे निकल सकती है, यहाँ जा करके यहाँ से निकल सकती है। तो छोटे छोटे पैसेज होते हैं, एक मेज लाइक सिस्टम यानी कि एक बुलबुलिया टाइप सिस्टम होता है जिसमें सभी, अ, जो, अ, होल्स हैं वो एक दूसरे से कनेक्ट रहते हैं। Each has hundreds of little rooms and छोटे छोटे कमरे होते हैं और छोटे छोटे पैसेज होते हैं। और इन्हीं कुछ रूम्स में जो क्वीन आंट होती है, जो रानी जो, अ, चींटी होती है, वो क्या देती है, अपने अंडे देती है। Others are nurseries for the young ones called grubs. और जो क्वीन के जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं, जो एग्स होते हैं, उनसे जब बच्चे आ-, बनते हैं तो उनको क्या बोला जाता है, grubs, G R U B S. ये आपको ध्यान रखना है, आगे भी आपको काम आएगा। और नर्सरीज क्या होता है, नर्सरीज वो जगह होती है जहां पर यंग वंस जो होते हैं, यानी कि जो छोटे-छोटे जो बच्चे होते हैं क्वीन आंट के, उनको रखा जाता है कहाँ पर, नर्सरीज में। और नर्सरीज कहाँ होते हैं, वो इन्हीं में से कुछ रूम्स होते हैं। कुछ रूम ऐसे होते हैं जो, अ, क्वीन आंट जहाँ पर अ, अपने अंडे देती है, और कुछ रूम्स होते हैं नर्सरीज जहाँ पर यंग वंस को रखा जाता है। Workers have their reserved quarters. अब ये देखिए कितनी कमाल की बात है, जो वर्कर आंट होती हैं उनके लिए क्वार्टर्स बने हुए होते हैं, रिजर्व्ड जो रहते हैं स्पेशल किसके लिए, वर्कर बीज, वर्कर आंट्स के लिए। They spend most of their time searching for food. जो वर्कर जो क्लास होती है, यानी कि लेबर क्लास जो होती है, उनका क्या काम रहता है, वो खाने की तलाश में इधर से उधर जाती हैं। Some room serve as store houses for this food. और इनके तो क्वार्टर्स होते ही हैं, वर्कर आंट्स के क्वार्टर तो होते ही हैं, इसके साथ साथ जो वो खाना लेकर के आती हैं उनको कहाँ स्टोर करते हैं, वो स्टोर हाउस में। जैसे हम अपने घरों में किचन होती है ना, या फिर कोई स्पेशल रूम होता है जहां पर हम अपना, अ, फूड स्टोर करके रखते हैं, ऐसे ही इनकी जो घर होते हैं उनमें भी कुछ रूम रिजर्व रहते हैं जो कि स्टोर हाउस होते हैं, किसके लिए, उनके फूड के लिए। अब कुछ सोल्जर्स भी होते हैं, कुछ लड़ाके चींटियां होती हैं जिनके सेपरेट बैरक्स होते हैं, इनमें रहते हैं। इसको आप स्पेलिंग याद रखना, B A R R A C K S, barracks. जो सोल्जर्स होते हैं उनके लिए रिजर्व रहते हैं बैरक्स, वर्कर्स के लिए रहते हैं quarters. No worker has ever try to live in a soldier's house, no soldier has ever gone out searching for food. ये देखिए इसका मतलब क्या है कि कभी भी किसी वर्कर ने कभी किसी सोल्जर के घर में रहने की या घुसने की कोशिश नहीं की और किसी भी सोल्जर ने कभी खाने की तलाश नहीं की। मतलब सबको सबका काम मिला हुआ है, एक प्रॉपर ऑर्गेनाइजेशन है जहां पर ये नहीं है कि आज मैं खाना ढूंढ रहा हूं, कल मैं लड़ाई लड़ रहा हूं, ऐसा कुछ नहीं है। मेरे पास एक काम स्पेसिफाइड है, मैं सोल्जर हूं तो मेरा काम लड़ाई का है और मैं वर्कर हूं तो मेरा काम क्या है, खाना सर्च करना और उसको स्टोर हाउसेज में स्टोर करना। कभी आपने सोचा था कि चींटी भी इतनी ऑर्गेनाइज्ड लाइफ जीती होगी? नहीं, आपने नहीं सोचा होगा। और आगे कुछ इंटरेस्टिंग बात है, चलिए उनको और जानते हैं। नो वर्कर और सोल्जर और cleaner has ever harmed a grub. Grub क्या होता है मैंने आपको बताया था, ये देखिए ग्रब जो होता है वो यंग वंस होते हैं, छोटे छोटे बच्चे होते हैं, किसके? चींटियों के, उनको क्या बोला जाता है? ग्रब। किसी भी सोल्जर ने, किसी भी वर्कर ने या किसी भी क्लीनर ने कभी भी किसी भी ग्रब को नुकसान नहीं पहुंचाया है। So you see an ants life is very peaceful. जो चींटी की जो जिंदगी होती है वो बहुत ही कैसी होती है? शांति वाली होती है। पीसफुल यानी शांति वाली। Each does its share of work intelligently and bravely and never fights with other members of the group. हर एक जो चींटी होती है उसको कोई ना कोई काम दिया जाता है, या तो सोल्जर का हो सकता है वो, या ग्रब की देखभाल करने का हो सकता है, या खाना ढूंढने के लिए हो सकता है, कोई भी काम उसको दिया जाता है और वो अपना ही काम करते हैं बहुत ही इंटेलिजेंटली, बहुत ही ब्रेवली, और ब्रेवली यानी बहादुरी से, और इंटेलिजेंटली यानी बुद्धि से, दिमाग लगा करके। And never fight with other member of the group, और वो कभी भी अपने जो बाकी मेंबर्स हैं ग्रुप के उनके साथ कभी भी लड़ते नहीं हैं, कभी भी झगड़ते नहीं हैं। एक कॉम्प्रिहेंशन चेक है, आई होप कि ये आप खुद से कर पाएंगे। थोड़ा थोड़ा मैं आपको बता देता हूं कि क्या करना है इसमें। वैसे पेपर में शायद ये आता नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपको थोड़ा बता देता हूं। दस क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, the story of ants life sounds almost untrue. The italicised phrase mean, italicised कौन सी फ्रेज है इसमें? ये, ये किस में लिखा गया है? इटैलिसाइज्ड फॉर्म में लिखा गया है। ये जो वर्ड है ऑलमोस्ट अनट्रू, इस फ्रेज का क्या मीनिंग है? क्या ये हाईली एग्जेगरेटेड है, या too remarkable to be true है, या नॉट बेस्ड ऑन फैक्ट है? तो देखिए इसमें से सबसे पहले ऑप्शन नंबर थ्री कट जाता है, क्योंकि हम सारे अभी तक क्या पढ़ रहे हैं इसमें? फैक्ट पढ़ रहे हैं, वो चीजें पढ़ रहे हैं जो बिल्कुल सच है, लेकिन फिर भी इसने क्या बोला है कि वो ऑलमोस्ट अनट्रू है, मतलब एकदम सा ऐसा जान पड़ता है जैसे सच ही नहीं है। तो क्या ये हाईली एग्जेगरेटेड है? जी नहीं। हाईली एग्जेगरेटेड वो चीज होती है जो सच नहीं होती है, उसको मतलब बढ़ा चढ़ा के दिखा दिया जाता है, मतलब राई का पहाड़ बना दिया जाता है। लेकिन जो स्टोरी है आंट के लाइफ की वो क्या है? सच है, लेकिन इतनी सच है कि वो अनट्रू जान पड़ती है। तो ऑप्शन नंबर टू कि ऑलमोस्ट अनट्रू से उसका मतलब क्या है कि इतनी अच्छी है कि वो सच नहीं लगती, too remarkable to be true.
ओके, क्वेश्चन नंबर टू क्या बोलता है? Complete the following sentences. An ant is the smallest, ये आपको पीछे से करना है। आंट आंट क्या है? स्मॉलेस्ट है, कॉमनेस्ट है, वाइजेस्ट है, और स्टोरी जो है उसकी लाइफ की वो क्या है? ऑलमोस्ट अनट्रू है। यही सब आपने इन सब लाइंस में लिखना है। We know a number of facts about an ant's life because, हमको कई सारे फैक्ट पता है आंट की लाइफ के बारे में। क्यों? बिकॉज, आपने ऐसे आंसर स्टार्ट करना है, because people have kept ant as pets and watched their daily behaviour closely, क्योंकि लोगों ने क्या किया है, आंट्स को पेट्स की तरह पाला है और उनके बिहेवियर को क्लोजली नोटिस किया है और उससे उनको क्या मिले, फैक्ट मिले। किसके बारे में? आंट की लाइफ के बारे में। अच्छा, क्वेश्चन नंबर थ्री क्या बोलता है? In what ways is an ant's life peaceful. आप मतलब कौन से ऐसे तरीके हैं जिनको देख करके ये लगता है कि आंट जो है अपनी लाइफ शांति में ढंग से जीती है। अभी अभी मैंने बताया कि जो जिसको जो काम दिया गया है वो वही काम करता है। कोई वर्कर वर्कर वाले काम करेगा, सोल्जर सोल्जर वाले काम करेगा, और जिसको जो काम दिया गया है, जो भी शेयर मिला है काम का, वो उसको कैसे करता है? इंटेलिजेंटली, ब्रेवली, और कभी भी दूसरों से फाइट नहीं करता। जब फाइट नहीं करेगा और अपना काम टाइम पे करेगा तो जिंदगी कैसी हो जाएगी? एकदम पीसफुल हो जाएगी। और यही कौन करता है? आंट करती है। तो यहाँ से हमको काफी कुछ आंट से सीखने को मिलता है। ठीक है, उसके बाद कंटिन्यू करते हैं हम अपने चैप्टर को। The queen is the mother of entire population of the colony. जो क्वीन जो होती है वो पूरी पॉपुले एक कॉलोनी होती है, मतलब एक ग्रुप ऑफ आंट को क्या बोला जाता है? कॉलोनी बोला जाता है। उस ग्रुप में काफी हजारों की संख्या में चींटियाँ होती हैं, उसको क्या हम बोलते हैं? कॉलोनी बोलते हैं। और जो मदर, इसकी जो मोम होती है यानी कि मदर जो होती है वो क्या होता है? क्वीन आंट होती है। मतलब सारा फोकस किसके ऊपर रहता है? आंट के ऊपर रहता है, और यही सारा सिस्टम देखती है, ऑर्गेनाइज करती है। It lives for about fifteen years. इसकी जो लाइफ होती है किसकी? क्वीन आंट की, वो कितने साल होती है? पंद्रह साल। It has a pair of wings. आपको ये बात शायद नहीं पता होगी, लेकिन इसका एक पंखों का क्या होता है? जोड़ा होता है, पेयर ऑफ विंग्स। उसके बाद क्या बताया गया है? But bites them off after its wedding flight. लेकिन ये उनको क्या कर देती है? खुद ही कुतर देती है। कब? उसकी वेडिंग फ्लाइट के बाद। वेडिंग फ्लाइट क्या होती है मैं आपको बताता हूं। This flight takes place on a hot summer day. किसी ऐसे दिन जब गर्मी बहुत ज्यादा होती है, the queen leaves the nest and goes out to meet a male ant और ड्रोन। तो किसी ऐसे ऐसे दिन जिस दिन गर्मी बहुत ज्यादा होती है, क्वीन लीव, क्वीन जो होती है वो अपना घोंसला छोड़ देती है, यानी अपना घर छोड़ देती है। घोंसला वो पक्षियों वाला घोंसला नहीं, इनके घर को भी नेस्ट ही बोला जाता है।
और जाती है कहाँ? मिलने एक मेल आंट से। मेल आंट को क्या बोला जाता है? ड्रोन बोला जाता है। क्या बोला जाता है? ड्रोन बोला जाता है। जैसे यंग वंस को क्या बोला जाता है? ग्रब। तो ऐसे ही मेल आंट को क्या बोलते हैं? ड्रोन बोलते हैं। High up in the air. और आ, मेल ड्रोन से मिलने जाती है कहाँ पर? हवा में, काफी ऊंचाई पे। और जब वापस आती है अर्थ के ऊपर तो अपने पंखों को वहीं पर वो छोड़ देती है, रिड गेट रिड कर लेती है, यानी कि उनको छोड़ देती है, उनसे छुटकारा पा लेती है। और उसके बाद वो क्या करती है? सिर्फ और सिर्फ ले एग्स करती है, यानी कि सिर्फ अंडे देती है। Eggs hatch and grubs come out. अंडों को सेया जाता है और क्या निकलते हैं उनसे? ग्रब्स, यानी कि छोटे छोटे आंट बेबीज निकलते हैं जिनको ग्रब्स बोला जाता है। सोल्जर्स गार्ड देम। अब यहाँ पर सोल्जर्स का रोल आता है। उनको गार्ड कौन करता है ताकि कोई उनको नुकसान ना पहुंचा दे? सोल्जर्स। वो हर कीमत पे अपनी जान की बाजी लगा करके भी उनकी रक्षा करते हैं। Workers feed and clean them. जो वर्कर होते हैं उनको क्या करते हैं? वो खाना खिलाते हैं। फीड का मीनिंग होता है खाना खिलाना। उनकी साफ सफाई रखते हैं। और अब देखिए काफी इंटरेस्टिंग बात है। And also carry them about daily for airing, exercise and sunshine. अब वो रानी के बच्चे हैं तो उनको पूरी बाहर हवा चाहिए, एक्सरसाइज चाहिए, धूप चाहिए, तो ये सारे काम कौन करेगा? वर्कर्स करेंगे। वर्कर्स उनको खाना खिलाते हैं, उनकी साफ सफाई करते हैं, उनको डेली बाहर ले जाते हैं ताकि उनको ताज़ा हवा मिल सके, उनकी एक्सरसाइजेज कराते हैं और उनको धूप का सेक भी लगवाते हैं। देखिए कितनी आराम की जिंदगी जीते हैं ग्रब्स। उसके बाद टू और three weeks later grubs became cocoons. दो तीन हफ्ते लगते हैं और ग्रब्स क्या बन जाते हैं? कुकून्स बन जाते हैं। And live without food और activities for three weeks more. और ककून बनने के बाद वो क्या करते हैं? अपना जीवन कैसे जीते हैं अगले दो तीन हफ्ते बिना खाना और एक्टिविटी किए हुए। Then cocoon break and perfect ant appears. इसके बाद ककून जो है वो क्या हो जाता है? ब्रेक हो जाता है, टूट जाता है और एकदम जो अडल्ट जो आंट है, जैसी हम अपने घरों में देखते हैं, वो बाहर निकल के आती है। कहां से? ककून से। Now it's time for teaching and training. अब वो आंट बन जाता है, ग्रब जो होता है ककून बनने के बाद आंट बन जाता है। और अब कौन सा टाइम आ जाता है उनको टीच करने का और उनको ट्रेन करने का। New ants learn their duties from old ants as workers. जो नई जो अभी अभी आंट्स बनी है वो अपनी ड्यूटी किससे सीखती हैं? जो बूढ़ी हो चुकी आंट्स हैं, अब वो चाहे वर्कर हो या सोल्जर हो, बिल्डर हो, क्लीनर हो, एक्सेट्रा। अब सारे काम इनको कौन सिखाते हैं? ओल्ड वर्कर न्यू आंट्स को सिखाते हैं, ओल्ड सोल्जर ही न्यू आंट्स को सोल्जर बनना सिखाते हैं, बिल्डर क्लीनर, इसी तरीके से ये काम सारा ऑर्गेनाइज्ड वे में चलता है। After a few weeks training, कुछ हफ्तों के ट्रेनिंग के बाद the small ants are ready to go out in the world of work. अब कुछ हफ्तों की ट्रेनिंग के बाद जो आंट्स जो नई नई बनी थी वो अब कहाँ जाने के लिए तैयार हैं? पूरे संसार को एक्सपोज करने के, पूरे संसार का एक्सपोजर लेने के लिए तैयार हैं और अब वो बाहर निकलती हैं काम करने के लिए। And ant hill is home not only for ants but for some other creature, beetle, lesser breeds of ants and green fly. एक आंट हिल जो होता है वो जरूरी नहीं है कि सिर्फ उसमें आंट्स ही रहें, वहाँ पर कौन कौन रह सकता है? बीटल्स रह सकते हैं और आंट्स की ही कुछ अलग ब्रीड्स रह सकती हैं, ग्रीन फ्लाई रह सकती हैं। Why do ants want this alien creature to live in their nest? ये एलियन का मतलब ये नहीं है कि दूसरे ग्रह से आए हैं। एलियन का मतलब ये होता है कि जो गैर नागरिक होता है, मतलब जैसे इस घर में मैं रह रहा हूँ, इस घर में कोई और आ जाए तो उसको भी हम क्या बोलते हैं? एलियन क्रिएचर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एलियन क्रिएचर बोलते हैं। तो आपको क्यों लगता है कि मतलब अपने घर में किसी और को कोई क्यों रहने देगा? इसके कई कारण हो सकते हैं, फॉर सेवरल रीजंस, यानी कि कई कारण हो सकते हैं। Some give off smell pleasant to the ant senses. इनमें से कुछ ऐसे होते हैं जिनके अंदर से गंध निकलती है जो कि क्या करती है, आंट्स को प्लीज करती है, उनकी सेंसेस को और ज्यादा एक्टिवेट कर देती है। और इनमें से कुछ क्या होते हैं, गिव्स स्वीट जूसेस। कुछ ऐसी होती हैं जो आंट्स को क्या देती हैं, मीठा मीठा जूस देती हैं। And some are just pets और plaything like cats and dog to the human beings. और इनमें से कुछ जो होती हैं वो आंट्स की क्या होती हैं, पेट्स होती हैं। जैसे कि हमारे पेट्स होते हैं ना, कैट्स एंड डॉग, इनमें से कुछ इंसेक्ट जो होते हैं वो आंट्स के पेट होते हैं जिनके साथ वो खेलते हैं। The green fly is the ants cow. The ants train it to give a honeydew like milk with a touch of their antenna. They milk it just as we milk the cow. इनमें से जो ग्रीन फ्लाई होती है वो आंट्स की क्या होती है, गायें होती है। The ants train it to give honeydew like milk. Ants जो होती हैं इनको कैसे कर, क्या करती हैं, इनको ट्रेनिंग देती हैं। जैसे हम काऊ को, काऊ का मिल्क निकालते हैं, वैसे ही ग्रीन फ्लाई से क्या निकलता है, हनी ड्यू निकलता है, जिसको, अ, आंट्स जो होती हैं वो पीती हैं बड़े ही चाव से। और इनको वो कैसे ट्रेनिंग करती हैं, इस तरीके से ट्रेनिंग करती हैं कि वो अपना एंटीने को टच करती हैं और वो हनी ड्यू देती हैं। कौन? ग्रीन फ्लाई। जैसे हम काऊ का मिल्क निकालते हैं वैसे ही आंट्स जो होती हैं वो ग्रीन फ्लाई से हनी ड्यू निकालती हैं। देखिए कितनी इंटरेस्टिंग चीजें हमको आज जानने को मिली। आपने कभी सोचा था कि कोई आंट ऐसी लाइफ जीती होगी? कमाल है। Have humans learned as much as ants have? Perhaps they have, but they haven't put their learning to good, good use. क्या आप सोचते हैं कि ह्यूमंस ने जितना, अ, मतलब जितना आंट्स को पता है लाइफ के बारे में, जितना आंट्स ने सीखा है, क्या आपको लगता है कि ह्यूमंस ने भी इतना ही सीखा होगा? परहैप्स दे हैव. जी हाँ, मतलब बेसिकली हमने सीखा है, पर क्या हमने उस सीख को एक गुड यूज में लगाया है?
हमने सीखा बहुत कुछ, लेकिन फिर भी हम बहुत कुछ काम गलत करते हैं। They may have still learn a few things from this tiny teacher, यानी कि हम इतना सब कुछ सीखने के बाद भी एक बहुत ही छोटे टीचर से सीख सकते हैं जिसका नाम क्या है, आंट है। उससे हम क्या-क्या सीख सकते हैं, ये चैप्टर का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। हार्डवर्क सीख सकते हैं, sense of duty and discipline यानी कि अनुशासन में रहना सीख सकते हैं और अपनी ड्यूटी को निभाना सीख सकते हैं। क्लीनलीनेस यानी कि साफ सफाई रखना सीख सकते हैं। Care for the young ones, अपने छोटे बच्चों का या छोटों का ध्यान रखना सीख सकते हैं। अबव ऑल, और इन सबसे अलग, इन सबसे हटके, इन सबसे ज्यादा जरूरी, a firm loyalty to the land where they live. एक फर्म लॉयल्टी यानी कि मतलब जहां पर चींटियां रहती हैं या जहां पर हम पैदा हुए हैं, जिस देश में, जिस जगह पे, वहां के लिए हम क्या हैं, एकदम लॉयल हैं। और लॉयल किस तरीके से हैं, फर्म है, मतलब अडिग हैं, मतलब हमारी जो लॉयल्टी है वो कोई हिला नहीं सकता। इस तरीके से जो आंट्स होती हैं वो फर्म लॉयल रहती हैं जहां पर वो रहती हैं, और हमको भी फर्म लॉयल रहना चाहिए जहां पर हम पैदा हुए हैं या जो हमारी मातृभूमि है। तो ये चैप्टर नंबर वन था। तो अब आप आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि इसका जो नाम था वो टाइनी टीचर क्यों था, क्योंकि आंट जो होती है वो बहुत छोटी होती है और एक टीचर की तरह हम उसको ले सकते हैं, उससे बहुत कुछ सीख सकते हैं। तो आज के लिए फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी एक्सरसाइजेस करेंगे, जो क्वेश्चन आंसर्स हैं या जो भी ये यहाँ पर फिल इन द ब्लैंक्स हैं ये हम करेंगे। तो तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिएगा। Good bye and take care. फिर आपसे मुलाकात होगी नई वीडियो के साथ। और मेक श्योर कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को भी लाइक करें अगर आपको अच्छी लगी है, और शेयर करना ना भूलें। ऐसे नहीं सोचना आपने कि सिर्फ मैं ही मैं कर लूं, कि भाई मैं ही फर्स्ट आ जाऊं या मेरे ही अच्छे नंबर आ जाएं। आपने ऐसा कुछ नहीं सोचना है। बस इस वीडियो को शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ जो आपके साथ सेवन्थ क्लास में पढ़ते हैं, और अपनी मेहनत करनी है और उसके हिसाब से आपके नंबर बहुत अच्छे आ जाएंगे। जेलसी नहीं करनी है, कंपटीशन करना है। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं आपको नई वीडियो के साथ। Thank you.